बीसवीं सदी का आरंभिक दौर Bharat में क्रांति, स्वतंत्रता और अंग्रेजी साम्राज्य से मुक्त होने की चाहत रखने वाला दौर था। इस दौरान पाटन साम्राज्य और उसके दरबार में चल रही उठा-पटक पर आई एक साहित्यिक कृति ने गुजरात के लोगों के अंदर उत्सुकता पैदा कर दी। पाटन नी प्रभुता यानी पाटन का प्रभुत्व नामक यह किताब लोगों के बीच में इतनी प्रसिद्ध हुई कि इसके लेखक कन्हैयालाल माणिकलाल मुंशी यानी KM. मुंशी संपूर्ण गुजरात में प्रसिद्ध हो गए। बाद के वर्षों में इन्हें Somnath मंदिर के जीर्णोद्धार के लिए भी जाना गया। नमस्कार, आप देख रहे हैं TFI इतिहास एवं संस्कृति और मैं अवनीश तिवारी आपको अवगत कराऊंगा कि कैसे KM. मुंशी के योगदान को इतिहास में जगह नहीं दी गई। KM. मुंशी केवल एक साहित्यकार नहीं थे, वे साहित्यकार के अलावा एक वकील, शिक्षाविद, स्वतंत्रता सेनानी और राजनीतिज्ञ भी थे। KM. मुंशी का जन्म 30 दिसंबर अठारह सौ सत्तासी को गुजरात के भरूच में हुआ था। जब वो बड़ौदा कॉलेज में शिक्षा ले रहे थे तब वे अपने शिक्षक अरविंदो घोष से इतने प्रभावित हुए कि छात्र जीवन में ही स्वतंत्रता संग्राम की गतिविधियों में शामिल होने लगे। 1907 में KM. मुंशी जी अपनी वकालत की डिग्री प्राप्त कर बॉम्बे हाई कोर्ट में वकालत करने के लिए आ गए। यहां उन्होंने वकालत के साथ-साथ सामाजिक कार्यों में भी हिस्सा लेना शुरू कर दिया था। यही वह दौर था जब KM. मुंशी ने भार्गव नामक पत्रिका का संपादन किया था। इस पत्रिका के माध्यम से मुंशी जी ने अंग्रेजों के विरुद्ध सभी जातियों को एकजुट करने का कार्य किया था। यही नहीं, उन्होंने विधवा विवाह का समर्थन करने के लिए विधवा महिला लीलावती सेठ से विवाह भी किया। KM. मुंशी की प्रथम पत्नी का पहले ही निधन हो चुका था। बॉम्बे में रहने के दौरान मुंशी जी को बॉम्बे विश्वविद्यालय में एक फेलो के रूप में चुना गया, जिसके बाद इन्होंने विश्वविद्यालय में चल रहे पाठ्यक्रम में भारतीय भाषाओं को एक विशेष स्थान दिलवाया और रसायन तकनीक विभाग की स्थापना की। इसके अलावा मुंशी जी ने नगर कल्याण क्षेत्र में अपने प्रयासों के माध्यम से बॉम्बे शहर को नया चेहरा दिया, जिसके बाद बॉम्बे में न केवल सिटी एम्बुलेंस दल की स्थापना की बल्कि कई अन्य बड़े कार्य भी हुए। 1920 एक ऐसा साल था जिसमें मुंशी जी वकालत के पेशे को छोड़ शिक्षा और साहित्य के क्षेत्र में काम करने लगे। हालांकि KM. मुंशी अपने लेखन के लिए गुजराती में पहले से ही जाने जाते थे, लेकिन उन्होंने वकालत छोड़ने के बाद अपना पूरा समय साहित्य, शिक्षा और सामाजिक कार्यों में ही बिताया था। यही नहीं, उन्होंने गुजराती भाषा को बढ़ावा देने के लिए गुजराती साहित्य संसद की स्थापना भी की थी। साहित्यिक रचनाएं करने के साथ साथ KM. मुंशी राजनीति में सक्रिय रूप से अपनी भूमिका निभा रहे थे। इसलिए उन्होंने 1937 में बॉम्बे विधानसभा का चुनाव भी लड़ा और बॉम्बे प्रेसिडेंसी के गृह मंत्री बने। गृह मंत्री बनने के बाद उन्होंने भारतीय संस्कृति के संरक्षण और प्रचार प्रसार के लिए 1938 में भारतीय विद्या भवन की स्थापना की। भारतीय विद्या भवन ने संस्कृत भाषा को लोकप्रिय बनाया और आधुनिक दृष्टिकोण के साथ दैनिक जीवन में प्राचीन तथा धार्मिक ग्रंथों को लागू करने को बढ़ावा दिया। KM. मुंशी अपने ज्ञान, कानूनी जानकारी और राजनीतिक सूझबूझ के कारण उन्नीस सौ उनचास में संविधान सभा की 16 समितियों और उप समितियों में भी शामिल हुए।
इन समितियों में मौलिक अधिकारों का प्रारूप तैयार करने वाली समिति और उप समिति भी शामिल थी। मुंशी जी की इन समितियों ने मौलिक अधिकारों पर अपना मसौदा पेश किया था, जिसमें अधिकतर प्रगतिशील अधिकार शामिल थे। संविधान सभा में शामिल होने के अलावा KM Munshi जी का एक और महत्वपूर्ण योगदान था, जिसके बारे में बहुत अधिक चर्चा नहीं होती है, और वो है Somnath मंदिर का जीर्णोद्धार करवाना। दरअसल कहानी यह है कि भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक गुजरात वेरावल में स्थित है, जिसे हम सोमनाथ के नाम से बेहतर जानते हैं। मुस्लिम आक्रांताओं के लगातार आक्रमण करने के बाद Somnath मंदिर बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो चुका था। ऐसे में स्वतंत्रता के बाद मांग उठी कि Somnath मंदिर का पुनः निर्माण होना चाहिए, लेकिन कुछ लोगों ने इस मांग का विरोध किया, जिनमें जवाहरलाल नेहरू भी प्रमुख थे। वहीं दूसरी ओर सरदार वल्लभ भाई पटेल, एन वी गाडगिल और मोहनदास करमचंद गांधी ने इसका समर्थन किया था। मंदिर का पुनः निर्माण करने की बात पर जब आम सहमति बनी तो इसकी जिम्मेदारी KM Munshi को सौंपी गई। लेकिन 1948 में गांधी और 1950 में पटेल की मृत्यु के बाद मंदिर का निर्माण कराने की पूरी जिम्मेदारी मुंशी और गाडगिल के कंधों पर आ गई। नेहरू लगातार इसका विरोध कर रहे थे, लेकिन मुंशी दृढ़ निश्चयता के साथ मंदिर निर्माण में लगे रहे। Somnath मंदिर को KM Munshi हिंदुओं के पूजा स्थल या एक प्राचीन स्मारक के रूप में नहीं देखते थे, बल्कि उनका कहना था कि सोमनाथ Bharat के प्राचीन इतिहास का एक प्रतीक है, इसलिए इसका पुनः निर्माण होना बहुत आवश्यक है। साहित्य से लेकर शिक्षा और कृषि क्षेत्र तक, वकालत से लेकर राजनीतिक तक, एक भी क्षेत्र ऐसा नहीं था जिसमें KM Munshi ने अपना योगदान न दिया हो।